प्रश्री ठाकुर अलग अलग रूप लेकर श्री राधारानी के जाने लगे उनको लगता था कि ये बात किसे चुपी भी है लेकिन श्री ठाकुर की कोई बात किसे चुपने वाली थी वो तो एक चाल चलते तो पुरे ब्रज को मालूम पर जाता एक अधा नहीं आवश्कार करते तो पुरे ब्रज को मालूम पर जाता कि आज स्री ठाकुर इस तरीके से देख रहे थे आज श्री कृष्ण ऐसी तेड़ी चाल चल रहे थे आज ऐसे ठाड़े भए थे इस तरह का प्रेमरस पुरे ब्रज में भैता रहा तो श्री ठाकुर की हालत तो ये थी थी लेकिन ब्रज की जो और गोपिया थी उनकी भी इस्तिति ऐसी हो गई वो बिना श्री ठाकुर के र ऐसा मौका लगे कि हम श्री ठाकुर के दर्सन करने उनके पास पहुच जाएं नहा नहा भाना बना कर घर पे कहके जाती कि धई बेशने जा रही हैं दूर्त बेशने जा रही हैं और पहुच जाती वहां जा श्री ठाकुर को चारन करने और एक छटा अगभर देखने के लि अपना सर्वस उनको मान चुकी थी और ये श्तिती थी कि सारी गोपिया जो है पहले तो गोपिया अकेले अकेले जाया करती थी किसी को मालूम नहीं पढ़ जाया कि मैं श्री कृष्ण के दर्शन करने जा रही हूँ जब विरह की अवस्ता इत्ती जादा बढ़ गई अब किस से कहे तो किसी सकी से बात करती जिस सकी से पूछती वो भी ये कहती कि मैं भी कृष्ण को बिना नहीं रह सकती तो धीरे धीरे समूब बढ़ता गया आप सब की सब टोल की टोल बनाकर श्री कृष्ण के दर्शन के लिए जाने लगे और इस तरीके से एक पूरा प्रेमो उस्सव पुरे ब्रज में आ गया एक हर दिन हर पल एक नया उस्सव श्री ठाकुर के लिए प्रेम भरा उस्सव ये गौाली ने ये गोपियां संजो के रखती थी उनकी एक मुस्कान पे मर जाती थी तो कहा सकी हो जो गई दही बेचन ब्रज में साकरी खोर में श्री ठाकुर निकल गए अब एक सकी वहां से साकरी खोर से जा रही थी मरसा नम है साकरी खोर वहां से जा रही थी तो हमारे श्री ठाकुर खड़े हो गए हाथ पकड़ दिया कहा धही दे अब वो क्या धही तो दे दिया अपना सब कुछ दे दिया और मुस्क्रा के श्री ठाकुर तो चले गए लेकिन इसकी हालत ऐसी हो गई जैसे मिना प्रान के शरीप तो कहने लगे अरे किसने खरीद दिया कितने डाम में खरीद दिया तुझे अरे मुफ्त में खरीद लिया खरीदी नहीं लिया मेरी रजिस्ट्री भी हो गई मेरी आत्मा मन प्रान आत्मा सब खरीद लिया किसने खरीद लिया अरे एक वो नील वन का सावल सा कजरारी नहनों वाला वो आता है जो बर्ची सी तिर्ची चित्वन चलाता है जिसके बिना अब मैं रह नहीं सकती जो मेरी आत्मा बन चुका है मेरा प्रान बन चुका है सकी हो जो गई धाई बेचन ब्रज में उल्टी आप विकाई बिन ग्रंध मोल लई नननन सरबस लिख दे सब कुछ लिखे आदेई में उस सावले को उस नीलवनी को जादिन ते में सूरत संभारी ग्रागन विशलागेरी चित्वत चलत सोवत और जागत ये ध्यान मेरे आगेरी मैं सोती हूँ जागती हूँ केवल ये ही ये ही इसी का ही स्वरूप मेरे सामने रहता है मुझे और कुछ दिखता नहीं है मेरे सामने सिर्फ ये ही दिखता है कि श्री कृष्ण जो है ये आजाएं और मुझे समालने इनकी एक एक जो मुस्कान है इनकी एक एक नजर जो है वो ऐसी है कि लोक कि लाज तजी तबही जब देख्यो सखी ब्रजचंद्र सलोना खंजननिमन सरोजन कीचवी गंजननैन Lala दिन होना और जब से श्री कृष्ण को देख लिया है तो खंजमीन सरोजन कीचवी गंजननैन लला दिन होना दिन भर वही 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 रूप मेरे आगे रहता है उसकी नजर ही मेरे वो जिस नजर से उसने मुझे देख लिया उसकी नजर ही मेरे समक्ष रहती है हर समय मैं उसको देखती रहती ही हूँ मेरा तो सब कुछ खतम हो गया हेरी समारी सकेर सखानी सुकौनती ओवह रूप सुठोना बोह कमान सो जोहनते सर बेदन प्राननी नंद को छोना अरे सकीरी वो अपनी भों से और नेनों से ऐसी सल्वार चलाता है कि सब को माड आता है ऐसी उसकी नजर है तेरी नजर है या टोना तेरी नजर है या तोना या जादू टोना नजरिया मत मारे तेरी नजर है या तोना ये जादू टोना नजरिया मत मारे तेरी नजर है या तोना जरिया मत मारे तेरी नजर है या टोना या जादू टोना नजरिया मत मार उनकी इस तिर्ची चितवन के कारण पूरे ब्रज में एक ऐसी रस की बार आ गई थी कि समूचा ब्रज हर्षण प्रतीशण प्रतीपल उस रस में उस रस की बार में नहाता रहता था एक गौाली ने तो उनकी सब कुछ थी गोबियां जो थी यह उनकी सब कुछ थी लेकिन कोई भी नहीं बचा था क्या गौाल क्या बाल क्या पेड क्या पौदे सब उनके ही थे इस तरह हमारे श्रीकृष्ण सबको धन्य करते वे सबको प्रेम रस बारते वे गोपों को वालिनों को अपनी सखियों को अपने सखाओं को सबको रस बारते वे ब्रज को धन्य करते वे ब्रज की सेवा कर रहे थे क्योंकि अपने भक्तों को धन्य करना था अपने भक्तों की वो अनंत अभिलाशा पूर्णी करनी थी क्योंकि ये ये शास्त्रों में लिखा हुआ है कि ये जो गौल बाल थे ये गोपिया थी ये और कोई नहीं ये वो निश्चल प्रेमी भक्त हैं जिनोंने कई वर्षों से कई युगों से श्री ठाकुर जी के साथ मित्यसानिद्द्द की इच्छा विक्त कर रखी थी नित्य सानिद्य की मंशा मांग रखी थी तो इस प्रकार हमारे श्री ठाकुर ब्रच को अनंदित करते रहे इसके बाद कल हमने श्रवन किया कि इस प्रकार से सभी गौलीनों ने संकल्ब किया कि हमें विवाज जो है श्री कृष्ण सही करना है श्री ठाकुर ने कहा कि बिलकुल उसको हम सुईकार करते हैं और हम श्रिक्र ही तुमारी ये सब की मनोकामना पून करेंगे रितुएं जो थी हर रितु जो है वो श्री ठाकुर को धन्य करने के लिए आती थी हर रितु और श्रीमत भागवत के अंदर रितुओं का बड़ा महात्म बताया गया है गश्म रितु वो श्री ठाकुर को धन्य करने आती थी अच्छा एक बात और विशेश बताये गई कि वरंदावन में कोई भी रितु हो हर समय एक बड़ा सुन्दर सा वातरुन बना वहाँ था क्योंकि इतने सगन वरक्ष थे इतनी सुन्दर वरक्षा वली थी और उन वरक्षों पर इतनी सुन्दर फूलों की पंक्तियां थी जो देखने को जिनको देखकर ही मन अलादित हो जाता था प्रसंट हो जाता था निर्मल स्वच्छ तो होता ये था कि श्री क्रश्ण जब चले जाये करते थे गोचारण के लिए तो दिन बार बैठे बैठे गोपिय क्या काम करती तो वो श्री ठाकुर को आस्वन करती थी यही काम था उनका और ऐसा ही किस्वन का गीत है वेनु गीत जो कि बड़ा विलक्षन गीत है श्री ठाकुर निकल जाये करते थे प्रेम का रस्तों दे दिया सबको प्रेम के लिए दिवाना कर दिया सबको और ऐसा दिवाना कर दिया प्रेम के लिए कि न दिन न रात श्री ठा अब शिठाकुर निकल गए ब्रज में गौचारण के लिए तो दिन बर क्या करें तो सभी सखियां जो पहले अकेले अकेले शिठाकुर को प्रेम करती थी अब सब मिलकर शिठाकुर की बातें हापस में करने लगती हुए तो ये उस समय की बात है जब वशारितु खतम हुई और शरत्रितु का प्रारम हुआ शरद्र रतु में जहां सरवत्र निर्वलता चाह माँ शीतलता चाल गई जल स्वच्छ हो गया गगरन सच हो गया पक्षी चह चाह रहे हैं भौरे गुंजाय मान कर रहे हैं रक्षों की पंतियों पर वक्षों की पक्तियों पर सुन्दर सुन्दर अलग-अलग फूल खिले में हैं जहां सर्वत्र प्रक्रति का सुन्दर अपने सर्वोत्तम स्तर पर हैं जहां घासित्ति निर्मल जलाश्यत निर्मल हो गए हैं सब जगे स्वच्छ हो गई और तब हमारे श्री कृष्ण निकले गौचारण और गउचारण करते करते पहुँचे वन में इधर जो गोव्प्या थी उनका मन श्री कृष्णि के साथ चला गया और अब क्या करें दिन भर तो साथ में बैठकर श्री कृष्णि की चर्चा करती हैं उनके उनके सुरूप को याद करती और हमारे श्री कृष्ण क्या करते कि चले जाते वन में और ठाड़े वह एक व्रुष के नीचे और वेणू नाद करते थे तो उस वेडुनाद को सुनकर सक्षियों का गोपियों का मन हाथ से निकल जाया करता था वो आपस में चर्चा करने लगती थी कि अरे ये कृष्ण कैसे हैं कितने सुन्दर है इनके रहने से पूरा व्रज व्रंदावन कितना स्वच्छ और सुन्दर हो गया है आहाँ आपूरयन गोप्रवंदई प्रंदारन्यम स्वपद्रमणम का विशद गीत घीर्दी एक सकी कहती है अरे सकी ये कृष्ण कैसे हैं कितना सुन्दर सुरूप है इनका किस प्रकार से अपने मस्तक पर मैय उर्पिछ लगा कर गौल वालों को लेकर कंपनिया स्वरूप में और हमें छोड़ कर वहां व्रंदावन को जाते हैं और देखो नंगे पहर जाते हैं माला पैन रखी है कितना सौंदर रहा है ऐसे स्वरूप को हम पीपी के तो जीप आती हैं सारी सक्या चर्चा कर रही है तो एक सकी कहती है अक्ष्माताम्पलमिदंन परम्विदाम्ह सक्या पशुनननु मिवेशतयोर वयस्यी वक्त्रम्णजेश सुतयोर वेणो जुष्टम् येर्वान पितंम्मनुरग्दगटांक्ष मोख्यम्हा एक सखी कहती है कि अरे सखी इन आखों का तो होने का क्यवल एक फल है क्यवल एक ही फल है कि ये आखे हैं सिर्फ सिर्फ कृष्ण को जब वो गाय चराने जाते हैं अपने सौंदर शौष्टव के साथ और अलग अलग अदाओं के साथ और जब गाय चराने चराकर वापस लौटते हैं तब उनको देखें और इस इन आखों से उनकी रस माधूरी को पिए इस आखों का तो होने का साफले के वो इतना ही है यह आखें तर्व इसलिए हैं कि उनके दर्शन को उनकी रूप को उनके इस सौंदर को इस अध्राम अमरत को देखती रही पीती रहें पीती रहें पीती रहें एक सकी कहती है एक सकी कहती है इसका इको बड़ा पार से एक सकी कहती है कि अरे ये जो किशोर है कृष्ण है ये व्रंदावन को धन्य करने के लिए आये है ये व्रंदावन इनके उपस्तिस्तिते इनके होने से व्रंदावन की कीर्थी पुरे विश्व में पुरे ब्रह्मार में फैल गई है और ये जब कृष्ण वेणू नाद करते हैं जब वेणू बजाते हैं तो यह मयूर जो है एसे नित्य करता है उन्मत हो गया हो पागल हो प्रेम का जिसको रोग लग गया हो अच्छा यह मयूर की ये जो रक्षी जो है पक्षी है रक्ष की लता है एकदम सपंदन गईत हो जाती है इनका वेग रुख जाता है ये पक्षी जो है ये उनको देखते रह जाते हैं रंदावनम् सकी भूवित नोति कीरती यत देव की सुद पादाम जलग लक्षमी गोविंद वेणु अनुमत मयूर निद्यम् प्रेक्ष्यात्री सानु प्रतान्य समत्व सत्वम् तुम गर्फ रहरे हैं है जो गाएं जिनके लिए श्री कृष्न ने जनम लिया है ये जब श्री कृष्न जो है जो ब्रज के नाथ है जब ये वेनु का नाद करते हैं तो ये गाये जो हैं अपने कानों को खड़ा कर लेती हैं और इनके वेनु नाद से इन कानों के माध्यम से श्री कृष्ण की रूप को माधूरी को पी कर और अपने रदें में स्तापित करती हैं गाये और फिर रदे में जब उनका सुरूप स्तापित हो जाता है तो उसकी अरादना करती है और गायों की क्या बात है जो इनके बच्ड़े हैं इनके बच्ड़े जो है जब क्रिश्ण वेनु नाद करते हैं तो ये बच्ड़े जिन्होंने दूद का पान कर रखा है दूद का निवाला जनके मु 제ह है वह सब पुषूपक्षी जो है । यह हतप्रप हो जाते है। और इस पर होकर उस वेडुदू नात को सुन सुन कर सुनकर फ्रस्टनचत हो जाते हैं। तो अरी'S पुटेई पिवन्दया शावास्नु तस्पनय कवलाश्वा तस्तु गोविंद आत्मनी दशाशु कलाश्ट पशंदया इस प्रकार ब्रज में निट्र नहीं उत्सव मनते थे कभी ष्रिठापुर की अदा का उतसव कभी रूप का उतसव वेनु उतसव ये वेनुगीत के श्लोप है प्रसित वेनुगीत के जिसके एक एक श्लोप पर आचार्यों ने कई सौशो टिकाएं करी थे अलग-अलग भाव से अलग-अलग भाव निकालकर श्री ठाकुर के उसे प्रेम सुरूप को प्रकट किया है कि एक गौाली ने जो है किस प्रकार से पीरित थी श्री ठाकुर के प्रेम में किस प्रकार से संदर भावों को वेक्ट करती थी साथ रमिल कर इस प्रकार बरज में नित्य नहीं उस सब होते थे अब ये सब होते होते वो दिन भी निकटा गया जब श्री ठाकुर जो है हम बड़े तेजी से सारे प्रसंगों को ले रहे हैं क्यों रुक्मनी भिवा करना है और आज बेश्राम भी है इसके परशाद शुक्देव जी ने सारे कर्था प्रसंगों को बताया किस प्रकार से एक दिन एक अजगर ने नंद बाबा को पकड़ लिया था श्री ठाकुर ने उसका उद्दार किया एक दिन एक आश्री का दिन था नंद बाबा संध्या के समय स्दान करने चले गए संद्या के समय इस्दान नहीं करना चाहिए तर शास्त्रों में लिखा हुआ है वो वरुन का समय होता है तो वरुन के दूत उनकों लेकर वरुन लोग ले गए और वहां श्री ठाकुर गए नंद बाबा को चुड़ाया और वहां नंद बाबा ने श्री ठाकुर का एश्वर देखा कि वो वरुन लोग के जो वरुन देवता हैं वो सब श्री ठाकुर के चड़ों पर गिर रहे है तब सब गौल बालों ने भी इच्छा प्रकट करी कि हमें भी आपका वो गोलो कधाम दिखाईए वेकुंध दाम दिखाईए तब श्री ठाकुर ने उनकी इच्छा भी पूरी करी ऐसा पूरा वर्णा निश्रिमत भागवत में है और अब वो समय भी आगया जिस समय की प्रतिक्षा सब गोपियों को थी अभी तक तो गोपियां विरह में दड़पती थी वेडू गीत गाती थी कभी कौन सा गीत गाती थी लेकिन चुकि श्री कृष्ण ने उनसे वादा किया था उनको कहा था कि आने वाली रात्रियों में मैं तुम्हारे साथ सयोग लिया करूँगा तुमको धन्य करूँगा तो वो समय अब आगया महारास का समय ये महारास जो है इस तूल रूप से दिखने में कुछ भी लगता हो लेकिन वास्तों में ये महारास आत्मा और परमात्मा का मिलन है ये महारास उन अनंत आत्माओं की अनंत अनंत जन्मों की प्रात्ना का फल है वो आत्मा है, वो प्रेमी, वो भक्ता आत्मा है जिनोंने कई जन्मों तक श्रिट ठाकुर का प्रेम पाने के लिए उनका सानद्य पाने के लिए घोर तपस्या करी और वो सिर्फ ये चाहती थी आत्मा है कि हमें श्रिट ठाकुर अपना ले, सुईकार कर ले हमें अपने मिलीन कर ले और इसी के लिए कई आचारे तो कहते हैं कि इस महाराज के लिए ही श्री ठाकुर्ने अताड लिया रास पंच अद्याईईे श्रीम भागवत के अंदर पंच अध्याई चोपनाई है इनको पूरे भागवत का प्रान कहा गया है ये पंच प्राण है जिसे एक शरीर में पांच प्राण होते हैं और पांच प्राण जो हैं वो पुरे शरीर को संचालत करते हैं ये वो पांच प्राण हैं श्रीमत भागवत के रासपंचत है तो श्री ठापुर ने उन सब गोपियों की इच्छा को पूरी करने के लिए उन एक मात्र भी दाशा है कि हम उन ब्रभ्रम के सरूप में स्तित हो जाए लीन हो जाए उसके लिए इस महारास का आवान किया क्या किया वेनू पजाई चैक है वेनू जो है ये वेनू श्री कृष्न की प्रेम वाहिनी है प्रेम का संदेश लेके जाती है जब भी किसी को आकशत करना होता है श्री कृष्ण वेनु बजाते हैं और ये वेनु का स्वर जो है ये भक्त के रदे को स्पर्ष करके संकेत देता है संकेत देता है कि श्री ठाकुर बुला रहे हैं चलना है तो हमारे श्री ठाकुर ने भी वेनु का नाद किया और ऐसा विलक्षम नाद किया कि पुरी प्रकरती आनंद में स्थत हो गई कि अ आनंद में स्थत है वाँ वाँ मेग वान उन सब रात्रियों को याद करते हैं रात्री शदोत फुल मल्ली का शर्द का समय है चारो तरफ शर्द दितु की वो आभा है निर्मलता है मन्द मन्द समीर सुगंदत समीर भे रही है जला शय में नव कमल खिलिवे हैं पुरी प्रगर्दी अपने सौंदर रेव पर है और अपने सौंदर इसे इस रास में इस्सा लेने के लिए तत्पर है तयार है श्री थाकुर ने कहा सोचा अब वो समय आ गया है जब इन आत्माओं की अभिलाशा मुझे पुरी करनी है तो उस रास की प्रष्ट भूमी की रशना करी किसकी सायता से योग माया मुपाश्रिता योग माया श्री थाकुर जी की जो योग माया है श्री राधा रानी उपाश्रिता उनका आश्रय लेकर इस रस की इस रसोत्सव की इस महा रसोत्सव की महा रास की तयारिया प्रारंग करी श्री थाकुर ने तदोड राजा ककुभा करेर मुखम प्राच्या विलंबनम अरुने शंत मैं सर्चर्शिना मुदगाशु जुम्रजनह प्रिया प्रियाय इव दर्शनह चंद्रमा अपनी पूरे सौंदर्य में तदोड राजा पूरे सौंदर्य में आ गया और ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे जैसे अभी उसका मिलन हुआ है रातरी से और वो चंद्रमा लाल लाल है ये लालीमा लेके आया है ये प्रेम की लालीमा है पूरा बातावरण पूरी प्रकर्ती प्रेम मन मही हो गई प्रेम के रस में डूबी हुई प्रकर्ती का श्री ठाकुर्ण ने निर्वान किया और फिर इस वेनुनाद को सुनकर जी जो वेनुनाद हुई निशं मेंगीति निशं में गीतpton द्रकुर्ण वर्दरंम् सह्ट्रियय कैष्ण गृटमाद अ मिश्यार्डपीश्ट्य आजय फ्रक्नी अमोरने मक्ष्ष्ट दम्माद स्यद्रिकां покो जवलोल कुंद ला इलिए कि सुए दून गीत इस अद्वित्य वेनु घीत को सुनकर इस प्रेम के आवान को सुनकर परमात्मा के श्री कृष्ण के परब्रम के इस आवान को सुनकर वो सब गोपी रपीर जो प्रेम के श्री कृष्ण के प्रेम से पिडित थी प्रेम में पागल थी वो सब खीची चली आई यह यह वेडूनाद सिर्फ और सिर्फ उन गोपीयों क को सदेश सिर्फ और सिर्फ भक्तों को सफ़ाय के ऊपियों वे स्कुषण किया और सारी को पीया जिस अवस्ता में थी जैसी थी जो कर रही थी उन सब कार्य को वहीं छोड़ कर ततकाल उस तरफ भाग चली उस तरफ दोड़ चली जहां हमारे श्री कृष्ण ठाड़े भये में उनाद कर रहे थे चो क्या है क्लाय अ भी हल्वा बना रही हल्वा कुण एर वहीं ऽरल भागी भी पती को भोजन पर लिन छोड़कर चम्ब चोड़कर Ey। वेर्ट लेहंगा पेनके कुण चली है जब श्री Streep रवाद रही तो किसकी प्रतिक्षा करता है इस Kelvin Ngear कर रही थी रहत बिंदी लगाती भी दोड़ गई कोई चोटी गुंद रही थी खुली भी चोटी से दोड़ पड़ी और कुछ जो चलने के प्यार हुई और जनको उनके पतियों ने उनके घरवालों ने लोक लिया तो उन्होंने अपने आपको एक कमरे में बंद करकर और अपने प्रान आत् प्रेष्ट विर्ट्र विताप दुता शुबहा ध्यान प्राप्त चुत्त श्लेश्र रुट्यक्षिन मंगला तमेव पर्माथ मनम्जार पुद्यापी संगता जहुगुण मया देय सक्द्य प्रसिक्ष्ण बंदना अधू दुच्सह प्रेष्ट विरह तिव्रताप दु जो उनके दोश ते वो समाप्त हो गए और भगवान से मिलन कब होता है जब आपके सारे दोश खतम हो जाएं और जब आपके सारे पुन्य खतम हो जाएं सारे पुन्य खतम हो जाएं और सारे पाप जल जाएं तब श्री ठाकुर से मिलन होता है तो विरह से तो गोपियों के सारे पाप जल गए और ध्यान प्रापता चुत और ध्यान में जब लगी और उस ध्यान में जो आनद उनको मिला उससे उनके सारे पुन्य जल गए और जैसे ही पुन्य और पाप दोनों सवाप्त हुए ये गोपियां श्रिठाकुर जी के पास पहुच गए सब की सब पहुची शिठाकुर मुस्कराते वे वेडूनाद कर रहे हैं मंदमन उनके चरे पे मुस्कान हैं आखे अद्ध खुलीनी हैं और मुस्कराते वे सब का वेडू से स्वागत कर रहे हैं सब का स्वागत किया देखा सब आ गई हैं कहा स्वागतम स्वागतम वो महाभागा सब का स्वागत है स्वागतम वो महाभागा प्रियक्यम करवानिवा वरस्याना मयं कश्यत रूता गमन कारणं अरे गोपियों तुम्हारा स्वागत है तुम आई लेकि तुम क्यों आई हो किसने बुलाया कैसे आ गई है और इतनी रात्री में आई हो इतनी घोर रात्री में इसी क्या बात हो गई इसा क्या काम पड़ गया जो इत्ती रात्री में इस घोर जंगल में तुम चलके आ गया अच्छा तुम आ गई हो तुम्हें अगर मेरे दर्शन करने थे तुम मेरे दर्शन हो गए हैं अब जाओ गेट बैक टुई यर होम घर जाओ तुम्हारे पती तुम्हारी प्रतिक्षा कर रहे होंगे अरे तुम्हारे पुत्र रोरे होंगे जिनको तुम छोड़के आई हो जाओ गोप्याहिदम चिंगते यह क्या कर रहे हैं श्रीक्रशन एक तो हमें प्रेम की डोरी से खीच के बुलाया और अब हमें जाने के लिए कह रहे है अरे जाओ भई देखो तुम्हारा धर में पती की सेवा करना अब ठीक है तुम्हारा प्रेम मुझसे है वो बात ठीक है लेकिन जाओ अपने घरवालों की सेवा करो पती की सेवा करो जाओ वो गया दरशन हो गया और तुम अपने गिए पे जाके भी मिरा ध्यान कर सकती हो जाओ का जब इन गोपियों ने सुना थो उनके प्रान जो है वो कंड़ तक आ रहे हैं कि हम इतनी धूर से सब कुछ छोड़कर हैं इतनी धूर से सबको छोड़के आई हैं और यह हमें भाने की कोशिश कर रहे हैं हमें भेजने की कोशिश कर रहे हैं तो हमारे श्री ठाकुर यह डीला करते हैं हर मनुष्चे के साथ पहले उसकी परिक्षा लेते हैं कितना इसका प्रेम है मुझसे यह कितना प्रेम करता है how much does he love me or she loves me कितना प्रेम करता है अगर संसार को चाता है प्रेम दिखा रहा है ठीक है भई देख लिया ले लो दो-तीन क्रोड रुपे पांदस क्रोड रुपे ले लो आरे हजार क्रोड रुपे ले ले जा मस्तरे जा परिक्षा लेते हैं लोब देते हैं जाओ पती को समालो घरगस्ती समालो जाओ उत्कंटा देखते हैं किती उत्कंटा है कितना प्रेम है जा जा ते को सफलता दे देता हूं तेरा बिजनस बढ़ रहा है जा जा प्रसिद्धी बहुत प्रसद्धी हो रही है लोब देते हैं क्योंकि भक्ति के चक्कर में मैं खुट फजाता हूं किसी को अगर ब्च्ती दे दी तो मैं उसका दास बन जाता हूं मुझे दास बनना पड़ता हूं तो परिक्षा ली अब गोपिया तो साहब वो तो इन श्री कृष्ण की भी गुरू है इन श्री कृष्ण की भी गुरू है जो प्रेम की श्रीक्षा है प्रेम की श्रीक्षा की जो पाठ शाला है जिस पाठ शाला में श्री कृष्ण ने प्रेम की श्रीक्षा ली है उसकी प् बज गई ये कुछ नाटा कर रहे हैं हाहा हाहा भजो राधे कृष्णा